हलो दोस्तो आप लोग का स्वागत है एक और निव वीडियो में इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अगर आपके पास LG का अस्मार्ट टीवी है तो उस अस्मार्ट टीवी में आप अपने किसी भी एप को अनिस्टॉल या फिर इंस्टॉल कैसे करके देख सकते हो तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो को हम लोग अस्टार्ट करते हैं इससे पहले कि आप अगर चैनल पे नया है तो सस्क्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ओल पे प्रेस कर दीजिए तो चलिए वीडियो को अस्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप लोग को अपने अपने मोबाइल का personal hotspot on कर लेना है और on करके अपने टीवी को connect कर देना है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने अपने मोबाइल का personal hotspot जो है उसको on करके टीवी को मैंने connect कर दिया है तो इसके बाद क्या करना है चलिए देखते हैं हम तो यहाँ पे आप लोगको Magic Remote Simply आपको ले लेना है और Magic Remote लेने के बाद ये जो Home वाला Button है उसको Simply आपको Press कर देना है तो यहाँ पे मैं Home वाला Button को Press किया और इधर Right Side में जाने के बाद candidate जाने के बाद यहाँ पे आप लोगको LG Content Store ढूंड़ना है तो यह खूलेगा हमारा तो इसी के साथ देख सकते हूं हमेने जैसे ओके प्रेस किया तो यहां पे हमारा इतना सारा एप खूल चुका है तो यहां पे अगर और आप आप देखना चाहते हो तो यहां पे देख सकते हो सिंपली यहां पे सबसे उपर जाओगा तो एप समारा लिखा हूँ तो यह देखिए मैं यहाँ पे गया और एप्स पर सिंप्ली क्लिक कर दिया यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे यहाँ इतना सारे मैं आप आपको अपने टीवी में इंस्टॉल करके रखा है और यहां से आप लोग बैक पी चल जाओगे और किसी भी आप लोग को डाउनलोड करना है तो यहाँ पे एप में सिंप्ली आपको चला जाना है तो यहाँ से मैं एप गया ओके प्रेस किया suppose कर लो कि मुझे ये वाला एप डाउनलोड करना है मैं कोई सा भी कम MB का डाउनलोड करता हूँ मानलो कि मुझे ये वाला गेम डाउनलोड करना है ये टर्मेक रेस तो यहाँ पे मैं जाके simply होके प्रेस करूँगा और ये गेम को यहाँ पे देख सकते हो install का option आगया यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कि यहाँ पे install का option आगया और नीचे देख सकते हो size 1.24 MB 124 MB का नहीं है 1 MB का है यहाँ पे install पे जाके simply आप लोग को click कर देना है तो आपका वहाँ पे देख सकते हो कि install होने लगा तो वहाँ पर installing हमारे complete हो चुका है क्योंकि network हमारा बहुत ही fast है airtail का तो यहाँ पर आप लोग ऊपर के message देख सकते हो पढ़ लोग क्या आया और यहाँ पर नीचे देख सकते हो नीचे launch का option आ गया तो मैं simply launch पर जैसे ही मैं click करता हूँ तो यह app हमारा खुल चुका है तो ऐसे करके आप लोग किसी भी आप को download कर सकते हो और किसी भी आप को install कैसे करना है आप लोग को मैं बताता हूँ simply तो यह app आपको कुछ देरी के बाद खुल जाएगा आप लोग खुद अपने टीव में देख लेना तो मैं simply यहाँ पर back करता हूँ तो back करने के लिए आप आप simply यह back वाला बटम ले लो या फिर यहाँ से home वाला बटम से भी आप simply आप back कर सकते हो यहाँ पर simply आप लोग को home dashboard में चला जाना है और home dashboard में जाने के बाद यहाँ पर आपको AV का option दिख आऊगा तो आप अपने DTH में चला जाएगा तो यहाँ पे आप अपने TV वाले की AB वाले option में चले गए और मैं अपने DTH को off कर दिया तो मैं अप दिखाता हूँ कि आप किसी भी app को delete कैसे कर सकते हो अपने इस जो TV में आपका app है तो यहाँ पे simply आपको home button में चले जाना है तो home button में जैसे ही जाओगे तो आपका सारा का सारा app खुल जाएगा sorry मैंने setting का button home button में आपको press करना है तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैरे इतना सारा app खुल चुका है मैंने अभी नया API वाला download किया जो की terminate race था जो की एक game था तो इसको delete करना है तो कैसे करेंगे तो इस पे जा के pointer को टिका के okay दो तीन सकेंड तक press करके रखना और okay जैसे ही दो तीन सकेंड तक press करके रखेगे तो उपर सबसे उपर देख सकते हो cut cut का option आ गया तो आप लोगो को पता चल गया होगा कि किसी भी एप को delete करना है और कैसे download करना है और यहाँ पे किसी भी एप को आप यहा पे cut cut की option में जाके delete कर सकते हो और मेरा delete काम हो गया तो मैं आप simply back वाला बटन पर जाके बैक वाले बटन पर जाके मैं इसे बैक करूँगा और इसी के साथ मेरा काम यहीं पर खतम हो जाता है तो आप लोग को पता चल गया होगा कि किसी भी एप को LG Smart TV में डाउनलोड या फी डिलेट कैसे करें तब तक कि यह मिलते हैं नेक्स वीडियो में ओके टाटा बाए बैने टेक केर